मैं चाहती हूँ कि जरूर इस बार थोड़ी जीत कॉंग्रिस की भी हो सोशल मीडिया पर बॉलेवोड आक्टरिस रवीना टरंडन का एक वीडियो काफी वारल हो रहा है इसमें वो ये कहती हुई सुनाई दे सकती है कि इस बार जीत कॉंग्रिस की हो इसलिए उन्हें सपोर्ट करने आई हुई पूरे देश को विकास की जरूरत और अगर हमारे देश की भलाई के लिए कुछ हो सके तो मैं हमेशा वहां जाऊंगी इस विडियो को सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर कई वेरिफाइड और नॉन वेरिफाइड यूजर्स ने देश में चल रहे आमचुनाव से जोड़ कर शेर किया है पाइल गुपता नाम की वेरिफाइड यूजर ने विडियो शेर कर लिखा है रवीना टंडन ने कहा कि इस बार कॉंग्रेस जीतेगी और इस पोस्ट को काफी शेर और लाइक भी किया गया है इसी दावे के साथ आदिवासी समचाण नाम के एक X अकाउंट से भी वारिल विडियो शेर किया गया है खेर इस वारिल विडियो का सच जानने के लिए हमने इस से जुड़े कीवर्ट्स गूगल कर सर्च किया सर्च करने पर हमें वारिल विडियो क्लिप से जुड़ा पूरा विडियो गुजरात देसी नाम के एक YouTube चानल पर मिला इसमें देखा जा सकता है कि विडियो 2012 को अपलोड किया गया है चानल के मताविक रवीना टंडन का ये विडियो 2012 का है दरसल 2012 में गुजरात में हुए विधानसभा चुनाफ के दौरान कॉंग्रेस उमिद्वार के प्रचार के लिए रवीना वडोदरा पहुची थी वहां उन्होंने कॉंग्रेस उमिद्वार के प्रचार के लिए रोट्शो किया था और इसकी पुष्टी के लिए भी हमने कुछ कीवर्ड सर्च किये जिससे हमें कई तस्वीरें मिली खेर चानल पर मौझूद वीडियो में देखा जा सकता है कि जो वीडियो वारल हो रहा है ये उसी वीडियो का पार्ट है वहीं ये वीडियो चानल पर 12 दिसिंबर 2012 को अपलोड हुआ था खेर इन सब चीजों से साफ है कि सोशल मीडिया पर वारल वीडियो के साथ किया जारा हदावा पूरी तरीके से गलत है रवीन अटंडन का कॉंग्रेस के सपोर्ट में दिया गया बयान अभी का नहीं बलकी 2012 का है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है जूस 24